Coal mines regulation 2017 27 November 2017 regulation number 44 regulation 44 safety officer के कर्तव्य ड्यूटीज ऑफ safety officer. एक safety officer निम्नलिखित कर्तव्यों का पालन करेगा। अ माइंस के सरफेस और अंडरग्राउंड भागों का दौरा करके श्रमिकों से उनके कार्यस्थल पर मिलेगा, उनसे सुरक्षा संबंधी मामलों पर चर्चा करेगा और उनके सुझाव लेगा। बी नए अपॉइंटेड व्यक्तियों का चार्ज लेगा और उन्हें माइंस में सब तरफ घुमा फिरा कर दिखाएगा और समझाएगा कि उनके काम से संबंधित कौन सा कार्य सेफ है और कौन सा कार्य अनसेफ। सी माइनर एक्सीडेंट्स सहित माइंस में होने वाली सब प्रकार की एक्सीडेंट्स एंड इंसिडेंट्स की जांच करेगा, उनके स्वरूप, नेचर और उनके सामान्य कारण को खोज निकालने की दृष्टि से उनका विश्लेषण करेगा। डी माइंस की दुर्घटनाओं के बारे में विस्तृत आंकड़े रखेगा एवं माइंस में दुर्घटना के स्वरूप और उनके सामान्य कारण खोज निकालने की दृष्टि से उनका विश्लेषण करेगा। ई खतरे के सभी संभव स्रोत जैसे फायर, कोल डस्ट, पानी की बाढ़ आदि का अध्ययन करके मैनेजर को उनसे अवगत कराएगा। एफ सुरक्षा संबंधी क्लास लेगा और सुपरवाइजरी स्टाफ को सेफ्टी टॉक और भाषण देगा। जी माइंस में सेफ्टी वीक तथा अन्य सुरक्षा शिक्षा व प्रचार का आयोजन करेगा। एच वह ये देखेगा कि माइंस के विभिन्न स्टैंडिंग ऑर्डर्स जैसे माइंस में पंखा बंद होने पर स्थायी आदेश और आग या अन्य आपातकालीन स्थायी आदेश तथा कोड्स ऑफ प्रैक्टिसेस व सपोर्ट प्लान से माइंस के सब संबंधित व्यक्ति पूरी तरह परिचित रहें। आई माइंस स्तर पर दी जाने वाली ट्रेनिंग, जिसमें gas testing training, vocational training व फर्स्ट एड ट्रेनिंग शामिल है, के लिए कार्यक्रम बनाने में मदद करेगा। जे माइंस के विभिन्न भागों का दौरा करके मैनेजर को ये रिपोर्ट देगा कि माइंस में एक्ट, रेगुलेशंस और रूल्स के प्रावधानों का पालन हो रहा है या नहीं। के माइंस में सामान्यतः सुरक्षित तरीकों को बढ़ावा देगा और सुरक्षा बढ़ाने की दृष्टि से किए जाने वाले सभी उपायों में सक्रिय सहयोग देगा। सेफ्टी कमेटी और वर्कमैन्स इंस्पेक्टरों की सिफारिशों के अनुपालन के लिए फॉलो अप करेगा। वन माइंस में सेफ्टी संबंधी अन्य विषयों में मैनेजर की मदद करेगा। दो safety officer ये सुनिश्चित करेगा कि इन रेगुलेशंस के अनुसार उचित इमरजेंसी प्लान बनाया जाए और उसकी आवश्यकताओं का पालन हो। तीन इमरजेंसी को छोड़कर अन्य अवस्था में safety officer को ऊपर लिखे कर्तव्यों के अलावा कोई अन्य कार्य नहीं सौंपा जाएगा। चार safety officer अपने हर दिन के काम का विस्तृत विवरण एक सजिल्द पन्ना में रखेगा। Thank you for watching video.